तो संसद की सुरक्षा में सेंध को लेकर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। पांच बड़े सवाल अब हम आपके सामने रखने जा रहे हैं, जिनके जवाब तलाशने की कोशिश लगातार की जा रही है, क्योंकि इस पूरे मामले की जांच अब तेज हो गई है। बता दें, पहला सवाल जो उठ खड़ा होता है वो ये कि जो स्मोक कलर स्मोक इस्तेमाल किया गया, उसकी स्मोक स्टिक की जगह अगर कोई बम होता तो क्या होता? ये बहुत गंभीर सवाल है। दूसरा सवाल ये कि स्मोक स्टिक में कोई खतरनाक केमिकल होता तो कल क्या होता? इसके अलावा सवाल ये भी कि स्मोक स्टिक पे कोई जहरीली या जानलेवा गैस होती तो उस स्थिति में क्या होता। सवाल यह भी कि अगर सांसदों को बंधक बना लिया जाता कल तो क्या होता। इसके अलावा ये पांचवा बड़ा सवाल कि संसद की वी वी I P सुरक्षा में इतनी बड़ी चूक आखिरकार कैसे हो गई। अब इसमें जरूरी है ये जानना आपके लिए कि संसद में घुसने से पहले विजिटर की कई तरह की जांच भी होती है। ये जानकारी आपके सामने हम इसलिए रख रहे हैं ताकि आप समझ सकें कि सिक्योरिटी कितना बड़ा लैप्स था कल। संसद में घुसने से पहले जैसा कि हमने बताया विजिटर की कई तरह की जांच होती है। विजिटर को कम से कम तीन फुल बॉडी स्कैनर से गुजरकर अंदर दाखिल होना होता है। फोन, बैग, पेन, पानी की बोतल और सिक्के ले जाने की अनुमति बिल्कुल भी नहीं होती है। ये भी कि गैलरी में एंट्री के वक्त एक बार फिर विजिटर पास की जांच होती है दाखिल होने से ठीक पहले। इस बीच बड़ी खबर आपके सामने, संसद सुरक्षा चूक के एक और आरोपी की फोटो सामने आ गई है। टीवी नाइन पर गुरुग्राम के विक्की शर्मा की फोटो सामने आई है। विक्की शर्मा के घर पर ही सभी आरोपी गुरुग्राम में रुके थे, जिसकी तस्वीर इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। दिल्ली पुलिस विक्की शर्मा और उसकी पत्नी से पूछताछ कर रही है। दोनों ही इस वक्त पुलिस की गिरफ्त में हैं और इनके ही घर पर ये तमाम आरोपी रुके थे। इसको लेकर ये बड़ा खुलासा। बी एस पी सांसद मलूक नागर ने टीवी नाइन से कल की पूरी घटना के बारे में बात की है। आइए आपको संवाददाता सुमंत नागर से पूरी बातचीत जो उनकी हुई है वो सुनवाते हैं।
तरह से ये घटना हुई, सुरक्षा में बड़ा चूक माना जा रहा है, आप कैसे देखते हैं और आपकी क्या मांग है कि कैसे सुरक्षा व्यवस्था को और मजबूत किया जाए?
देखिए, सुरक्षा में चूक तो अब तो सर्टिफिकेट है, ये क्वेश्चन ही इररिलेवेंट है। सुरक्षा में चूक हुई है तो जहां संसद में राज्यसभा का एम पी भी नहीं जा सकता, बगैर मिनिस्टर के एक भी आदमी घुस नहीं सकता, मार मार्शल और जो लोग डॉक्यूमेंट ले करते हैं उनके बरा अलावा राज्यसभा का एम पी भी नहीं जा सकता, वहां वो लोग पहुंच गए। तो सुरक्षा में तो सौ परसेंट चूक हुई है, इसको एक्नॉलेज करते हैं। पर हम मांग करते हैं कि जिस तरह हम कानून में बदलाव करते हैं, दो हज़ार एक में घटना घटी तो दो हज़ार एक से चार तक क्यों नहीं उस जो सरकार थी वो क्यों नहीं, वहाँ आज की सरकार जो है उन्हीं की सरकार थी, क्यों नहीं कुछ करा। और दो हज़ार चार के बाद आज जो मांग कर रहे हैं कांग्रेस से संबंधित लोग, चौदह तक उनकी सरकार थी, उन्होंने क्यों नहीं इम्प्रूव करा? चौदह से फिर नौ साल में इनकी सरकार थी, इन्होंने क्यों नहीं इम्प्रूव करा? तो इम्प्रूव करने की गुंजाइश तो हर समय थी। तो जो बोल रहे हैं, जो राजनीति कर रहे हैं, गिरेबान में झांके खुद, बट हमारी एमपीओ की जान खतरे में थी और एमपीओ के साथ देश के मंत्रियों की या प्रधानमंत्री या गृह मंत्री या माननीय बिरला जी जो स्पीकर साहब हैं, सबके लिए थ्रेट थी कल।
तो संसद के दोनों सदनों में इस वक्त सुरक्षा चूक का मामला जोर शोर से गूंज रहा है।